क्लियरली बताया। और दूसरा बाबा ने कहा कि बच्चे स्वर्ग में चलने, स्वयं को स्वर्ग में चलने के लायक बनाना है। आज हम प्रेसिडेंट हाउस में भी जाना है तो क्या करते हैं, ऊपर से वो लायक बनाते ना, उस तरह का ड्रेस पहनेंगे, कभी-कभी उस तरह की कार रखेंगे, भाई किस में जाना है, स्वर्ग में चलने के लायक बनाना है तो कैसी कार चाहिए, कैसे ड्रेस चाहिए, तो वैसे लायक बनाना है, उसी तरह का चाहिए सब। तो चलो बाबा के शब्दों में सुनते हैं। इक्कीस नौ, मीठे बच्चे, नाम रूप से न्यारी कोई चीज भी नहीं, कोई भी चीज नहीं होती। आत्मा व परमात्मा को भी नाम रूप से न्यारा नहीं कहेंगे, उसमें भी अविनाशी पाठ नोंदा हुआ है। अच्छा, प्रश्न है, शिव बाबा को भोलानाथ कहकर याद करते हैं, उसे भोला क्यों कहा गया, कहा है? भोलानाथ कहकर याद करते तो भोला क्यों कहा गया? बाबा भोला है कि चतुर है? चतुर सुजान बोला जाता है, भोला है और चतुर पूरा है, स्वर्ग के बादशाही सोच समझ के देता है। तो भोला क्यों कहा शिव बाबा को? क्योंकि बाप ही अहिल्याओं, गणिकाओं, कुब्जाओं का उद्धार करते हैं, मतलब सिंपल से सिंपल आत्माओं का उद्धार करते हैं। उन्हें राजाई की, विश्व की राजाई का वर्षा दे देते हैं। मनुष्य तो बाप के लिए कह देते, दुख भी वह देता, सुख भी वह देता, परंतु बाबा कहते हैं मैं, मैं तो तुम बच्चों के लिए सुख का राज्य स्थापन करता हूँ, मुझे दुख हरता सुख करता कहाँ गया है। विचार करो कि मैं, मैं बाप, अब सोचो, बहुत अच्छी बात बाबा कह रहे, भगवान दुख भी देता, भगवान सुख भी देता। बाबा कहते विचार करो कि मैं बाप अपने बच्चों को दुख कैसे दे सकता हूँ।
पिता, कोई भी पिता, आप सभी पेरेंट हो, बच्चों के लिए कभी दुख देंगे? दुख का ख्याल भी आएगा? कितना भी कोई करता है बच्चा ऐसा, कहते आखिर तो मेरा बच्चा है ना, यही आता है ना ख्याल में। तो बाबा कहते हैं, तो ये कंसेप्ट चैलेंज कर सकते हैं कि भगवान सुख दुख है ना भगवान देता है। ये चैलेंज जो भक्ति में कहते हैं, तो चैलेंज हो सकती है ना फिर। अच्छा, गीत है दूर देश का रहने वाला, आगे क्या है, कहाँ गए गीतकार? आया देश पर आया। ओम शांति। रूहानी बच्चों ने गीत सुना, अर्थात रूहों ने इस शरीर की कान रूपी कर्मेंद्रियों द्वारा गीत सुना। दूर देश से मुसाफिर आया है। तुम सब मुसाफिर हो ना, जो सब मनुष्य मात्र आत्माएं हैं वह सभी मुसाफिर है। आत्माओं का कोई भी घर नहीं है। आत्मा है निराकार। निराकारी दुनिया में रहने वाली निराकारी आत्माएं, उसको कहा जाता है निराकारी आत्माओं का घर, देश व लोक। इसको जीव आत्माओं का देश कहा जाता है। वह है आत्माओं का देश। फिर जब आत्माएं यहाँ आकर शरीर में प्रवेश करती है तो निराकार से साकार बन जाती है। ऐसे नहीं कि आत्मा का कोई रूप नहीं है, रूप भी जरूर है, नाम भी है। इतनी छोटी आत्मा कितना पार्ट बजाती है इस शरीर द्वारा। हर एक आत्मा में पार्ट बजाने का कितना रिकॉर्ड भरा हुआ है। रिकॉर्ड एक बार भर जाता है, फिर कितना भी रिपीट करो। देखो रिकॉर्ड की स्पेशलिटी क्या है, एक बार रिकॉर्ड भर गया फिर कितना भी रिपीट करो वैसा ही बजेगा जैसा भर गया। इसलिए मैं मोस्ट इम्पोर्टेंट है भरते समय याद करो, अलर्ट रहना। इसलिए जब लोग स्टेज पर और ऐसे जहाँ शूटिंग होती है वहां कितना अलर्ट रहते हैं। तो एक बार भर गया तो बाबा कहते हैं रिकॉर्ड, वैसे आत्मा इस शरीर के अंदर रिकॉर्ड है। और क्यों रिकॉर्ड है? आत्मा इस शरीर के अंदर रिकॉर्ड है। क्यों? क्योंकि मतलब आत्मा मीन्स क्या एक्चुअली रिकॉर्डिंग्स।
कल की बात याद है हम सबको? है मेमोरी में है ना कल की बात, एक हफ्ते पहले की भी बात, एक महीने पहले की बात, एक साल पहले की बात, दस साल बचपन की, तो सारी रिकॉर्डिंग्स है। तो आत्मा मीन्स क्या? पूरी रिकॉर्डिंग से भरी हुई है। तो बाबा कहते हैं वैसे आत्मा इस शरीर के अंदर रिकॉर्ड है, उसमें चौरासी जन्मों का सारा पार्ट भरा हुआ है। जैसे आत्मा निराकार है वैसे बाप भी निराकार है। कहाँ कहाँ शास्त्रों में लिख दिया है वह नाम रूप से न्यारा है, परंतु नाम रूप से न्यारी कोई वस्तु होती नहीं। आकाश भी पोलार है, नाम रूप तो है ना। बिगर नाम के कोई भी चीज होती नहीं। मनुष्य समझते परमपिता नाम रूप से न्यारा है। अगर नाम नहीं तो रूप भी नहीं, देश भी नहीं। नाम और रूप नहीं कोई चीज का, नेम एंड रूप नहीं, तो दूसरा कनेक्टेड बात जगह नहीं है। जैसे ये फोन है, फोन क्या है? नाम है, रूप है, तो थोड़ी सी जगह ऑक्यूपाई करता है फोन के हिसाब से। नाम, रूप और स्पेस ये कनेक्टेड है। तो अगर परमात्मा का नाम नहीं तो रूप भी नहीं, तो स्पेस भी नहीं, फिर ऊपर वाला क्यों कहते? कोई स्पेस नहीं उसका, क्योंकि ना नाम ना रूप। तो ऊपर वाला कंसेप्ट चैलेंज रॉन्ग, क्रॉस करो उसको। तो इसलिए बाबा कहते हैं बिगर नाम के तो कोई चीज होती नहीं है, पर मनुष्य समझते परम पिता नाम रूप से न्यारा है। तो अगर नाम नहीं तो रूप ही नहीं। मतलब मैं कैमरा बोलूंगी तो नाम है तो उसका रूप है, है ना। और फिर देश भी नहीं, फिर तो अच्छा, फिर क्या फिर क्या प्रॉब्लम आ सकती है? नाम नहीं, रूप नहीं, देश नहीं, तो उसके बाद क्या प्रॉब्लम आ सकती है फिर?
आइडेंटिटी नहीं होगी।
वो तो है ही नहीं इसका मतलब।
वो है ही नहीं। हाँ वो भी है, और क्या, देश भी नहीं। भाई हम कहते भगवान उठा ले अपने पास ले चलो, ये कहाँ जाएगा? <laughs> उठा के लेके कहाँ जाएगा फिर हमको, क्योंकि इसके पास कोई घर ही नहीं है। फिर शांति धाम, भगवान का घर, शांति का प्लेस, वो सब कंसेप्ट क्रॉस, तो सारे कंसेप्ट्स रॉन्ग हो गए। ठीक है, ठीक है। भक्ति में अब बाबा कल से फिलोसफी हमारी क्लियर कर रहे हैं, तो एग्रीड सभी? सुमन बेन हंड्रेड परसेंट एग्रीड? ओके।
आगे बढ़े। अच्छा, बुलाते भी ये दूर देश का रहने वाला परम पिता परमात्मा। अब दूर देश में आत्मा ही रहती, फिर दूर देश में रहने वाला आया देश पर आया, ये गीत स्टॉप कर दो अगर गाते हैं, क्योंकि न नाम न रूप न देश, तो दूर देश कहाँ से आया? अब दूर देश में आत्माएं रहती है, बाबा रहता है दूर देश में या आत्माएं रहती है दूर देश में? यह साकार देश है। देखो बाबा कहते दूर देश में तुम रहते हो, मैं अपने देश में रहता हूँ। इसमें दो, दो का राज्य चलता है, राम राज्य और रावण राज्य। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। ये बच्चों को समझाया गया है कि सतयुग से ईश्वरीय राज्य <clears throat> शुरू होता है। राम राज्य स्थापन करने वाला परमपिता परमात्मा है। वह कभी रावण राज्य स्थापन कर न सके। बाप बच्चों के लिए कभी दुख का राज्य थोड़ी बनाएंगे। कहते ईश्वरी दुख सुख, सुख दुख देते हैं। तो दो बातें हुई ना। अच्छा, अब पहला है नाम रूप से न्यारा, क्लियर सभी को? हम्म, अब नहीं बोलेंगे ना नाम न रूप। अच्छा सेकंड, अब ईश्वरी सुख दुख देते हैं। बाप कहते हैं मैं बच्चों को दुख कैसे दे सकता हूँ? गॉड फादर, एक ऑर्डिनरी हम इंसान भी डिवाइन पर्सनैलिटी है या कोई समझदार हो, वो दुख नहीं देता है भाई, जाने अनजाने में कह देते हैं। भाई दुख देने का मोटिव नहीं होता है। एक ऑर्डिनरी से ऑर्डिनरी थोड़ा समझदार इंसान है, फिर एक डिवाइन पर्सनैलिटी वो तो फिर, फिर कभी नहीं देगा। तो परमात्मा दुख देगा और वो भी बच्चों को। तो बाबा कहते कहते ईश्वरी दुख सुख देते हैं। बाप कहते मैं बच्चों को दुख कैसे दे सकता हूँ, मेरा तो नाम ही है दुख हरता सुख करता। ये तो मनुष्य की भूल है। ईश्वर कभी दुख नहीं देंगे। इस समय है ही दुखधाम। आधा कल्प राम राव-, रावण राज्य में दुखी मिलता है, सुख की रत्ती भी नहीं। सुखधाम में कभी दुख होता नहीं। बाप स्वर्ग का रचयिता है, अभी तुम हो संगम पर। इनको नई दुनिया तो कोई भी नहीं कहेंगे, नई दुनिया का नाम ही है स्वर्ग। वही फिर पुरानी दुनिया बनती है। नई चीज जब पुरानी खराब दिखाई पड़ती है तो पुरानी चीज को खलास किया जाता है। मनुष्य विष विकारों को ही सुख समझते हैं। गाया भी जाता है अमृत छोड़ विष काहे को खाए। ग्रंथ में गुरु नानक के भी अक्षर है, असंख चोर ग्रंथ में है। किसको कहते हैं? कौन पढ़ा है? कहाँ है उमा बहन? ग्रंथ में कहते हैं असंख चोर, मतलब क्या?
अशंक विकार।
असंख्य चोर। बाप
मतलब ये सब विकार सब विकार।
हाँ बाप की
अवगुण अवगुण।
बाप की बाप की महिमा गाते हैं कि आप जो करेंगे उससे भलाई होगा।
बाप की महिमा।
अब ये पूरा तो मुझे भी नहीं पता। असंख्य चोर।
दीदी इंसानों के लिए कहा है। असंख्य चोर असंख्य हरामखोर असंख्य गलवड हत्या कमाई मतलब गले काट के हत्या करके कमाई करते हैं ऐसे।
अच्छा।
असंख्य पापी असंख्य पापी पाप कर जाए।
अच्छा अच्छा, मतलब ये मनुष्य के लिए बताया है कि अच्छा, फिर बाबा ने कहा बाप की महिमा गाते कि आप जो करेंगे उससे भला होगा, वो बताओ भाई कौन सा स्टेटमेंट है इसके बाद?
हाँ जी मनुष्यों के लिए।
गुरु नानक ने इस ग्रंथ में है। अच्छा, तो ग्रंथ में गुरु नानक के भी अक्षर है, नहीं तो रावण राज्य में मनुष्य बुरा काम ही करेंगे, बाप ही आकर। अब देखो आज ना ग्रंथ साहब की महिमा, मूत पलीती कपड़ धोते हैं। <laughs> ये तो कई बार बाबा ने कहा ना, मूत पलीती, ग्रंथ में बहुत लिखा हुआ है, गंदे कपड़े धो रहे हैं। सिंधी लोग ग्रंथ रखते हैं। अब ये तो कोई सिख धर्म वाले है नहीं, बाप ही आकर मूत पलीती कपड़ धोते हैं। यह तो है आदि सनातन देवी देवता धर्म। भाई मूत पलीती कपड़ कब धोए बताओ ग्रंथ के हिसाब से?
संगम।
<laughs> नहीं नहीं, वो तो ग्रंथ के हिसाब से बताओ, संगम वो तो राइट बात तो हमें पता ही है।
नहीं यही बोले ना कि दे साबुन ले ओ धोई भरिए मत पापा के संग ओ धोपे नावे के रंग।
करिए भाई।
मतलब भगवान का नाम लेने से याद करने से ही वो उतरते हैं।
अच्छा, मतलब वो उसके उस उसके नाम से ये सब होता है। मूत
हाँ, याद करने से तो ये जो है ना गंदगी उतरती है आत्मा के लिए कहा है।
हम्म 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 हम्म। तो बाबा कहते अब सिंधी लोग ग्रंथ रखते हैं, पर ये तो कोई सिख धर्म वाले हैं नहीं। सिंधीज में काफी गुरु ग्रंथ साहब का मानना भी है। सिखों का गुरु नानक, उनको दाढ़ी बाल थे, तो अब सिखों को दाढ़ी बाल होने चाहिए। आजकल तो दाढ़ी रखते नहीं है, बहुत फैशनेबल बन गए हैं। <laughs> बाबा को क्या क्या बातें याद आ जाती है। नहीं तो फॉलो करना चाहिए ना, हम गुरु नानक के फॉलोअर्स है तो गुरु नानक को फॉलो करना चाहिए। ये तो बच्चों को भी पता पड़ा है कि गुरु नानक को 500 वर्ष हुए, फिर कब आएंगे?
पाँच सौ वर्ष हुए, अब वापस कब आएंगे? तो तुम झट बता देंगे।
पैंतालीस साल के
पाँच हजार साल बाद।
पाँच हजार पैंतालीस।
कोई से भी पूछो कि यह तो बताओ कि गुरु नानक कब आएंगे, तो कहेंगे, अब उनका जो आंसर है कि उनकी आत्मा ज्योति में ज्योति ज्योत समा गई, फिर आएंगे कैसे? तुम कहेंगे आज से साढ़े चार हजार वर्ष बाद गुरु नानक फिर आएंगे। अच्छा, समा गई ना ज्योति ज्योत, अब उसके बाद इस कभी भी आ, सिख धर्म होगा नहीं, क्योंकि समा गई, लीन हो गई, तो अब कहाँ से आएगी, कौन सी आत्मा करेगी?
रिपीट होता है दीदी, यही समझते नहीं ना कि रिपीट होता है।
हाँ, तो फिर नहीं तो वो आएगा ही नहीं ना, वो धर्म कभी आएगा ही नहीं वापस, लीन ही हो गई वो तो, अस्तित्व ही चला गया। और और कोई हिस्ट्री के अकॉर्डिंग और कोई धर्म और कोई स्थापक नहीं है जो सिख धर्म को स्थापन किया सिवाय गुरु नानक के, और वो तो आत्मा समा गई नहीं। तो बाबा कहते हैं तुम्हारी बुद्धि में सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी चक्र लगाती रहती है। बुद्ध, क्राइस्ट आदि सबके लिए कहेंगे इस समय तमो प्रधान है, कब्र दाखिल है, इनको कयामत का समय कहा जाता है। सब मनुष्य मात्र जैसे मरे पड़े हैं, सबकी जोत जैसी बुझी हुई है। बाप आते हैं सबको जगाने। बच्चे जो काम चिता पर बैठ भस्म हो गए हैं, उन्हों को अमृत वर्षा से जगाकर साथ ले जाएंगे। माया ने काम चिता पर बिठाए कब्र दाखिल कर दिया, सो गए हैं। अब बाप क्या करते बताओ भाई, ग्रंथ साहब के अकॉर्डिंग कहाँ है बेला बेन ग्रंथ साहब? अब बाप क्या करते, माया ने काम चिता पर बिठाए कब्र दाखिल कर दिया, सो गए हैं। अब बाप बोलो बोलो उमा बेन, भूल गए अपने ग्रंथ साहब को, वो भी याद रखो, सेवा के लिए काम आएगा।
लाइन याद आए ना तो समझ आए।
बाबा देखो क्या करते, अमृत छकाते हैं, पिलाते हैं, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म।
आप आज एक्टिव रहना ग्रंथ साहब में। इसलिए क्या नाम पड़ा, अमृत छकाते हैं। अब अमृत उनके हिसाब से क्या छकाते हैं, अमृत ज्ञान अमृत ही होता है ना। अगर वो कहते हैं ना अमृत छकाते हैं तो क्या देते हैं, अमृत फिजिकल तो नहीं होगा, और अमृत ऐसी चीज है फिजिकल हो भी नहीं सकता, वो तो अमर लोग के कहते हैं ना अमृत।
खालसा
अमृतसर नाम इसलिए रखा है क्यों?
पवित्र खालसा बनाते हैं, पांच पांच खालसे बनाते हैं, तो क्योंकि ये नया धर्म जब शुरू करना है ना तब पांच खालसे बनाते हैं, यानी पवित्र, पांच पवित्र।
हम्म।
अमृत जल।
अमृत छकाते हैं तो अमृत छकाना मतलब इसलिए अमृतसर नाम रख, इसलिए रखा हुआ है।
हम्म।
बाप आकर अमृत छकाने का बड़ा वो रिवाज भी है और मान्यता भी बहुत पावरफुल है उधर, है ना, गोल्डन टेंपल में अमृत छका रहे हैं।
हम्म। हाँ जी, जो जो अमृत शक लेते हैं ना वो फिर नॉन वेज वगैरह ये सब छोड़ देते हैं, अमृत वेले उठते हैं, जैसे यहाँ का है ना ऐसा ही शुरू हो जाए।
तो अमृत छकाने का मतलब क्या होता है उनके हिसाब से?
वही वो बस वही जैसे जल दे के और प्रतिज्ञा करवाते हैं और फिर उसके बाद से वो जो है ये, ये जिस तरह हमारा यहाँ पे है ना कि अमृत वेले उठना, ज्ञान पढ़ना, ये सब वो भी कर, फॉलो करते हैं, नॉन वेज नहीं खाना।
हम्म। अच्छा, तो फिर वो सारे अमृत नहीं छकते, इसका मतलब
नहीं, जो छकता है वही बस।
उनको मैंडेटरी हो जाता है।
हाँ जी, वो फॉलो करते हैं।
अच्छा, कोई बोलने वाला तो फिर कोई कैसे पता चलेगा फॉलो कंप्लीट करते, मतलब उनका वो है, होता है नियम।
हाँ होते, गुरुद्वारे में मिलते रहते।
तो बाबा आकर अमृत छकाते, ये रोज रोज वो तो देखो एक बार करते हैं तो उनको प्रण लेते, रोज रोज अमृत पीने वाला फिर नेगेटिव काम करेगा। <laughs> एक ही बार छकाते हैं कि हमेशा छकाना होता है? मतलब वो एक विधि होती है ना, जैसे वो गुरु करने की विधि होती है।
एक ही बात। हम्म,
तो बाबा देखो, सुनना, सभी को सिखिज्म की क्लैरिटी हो रही है। <laughs> अब देखो कितना रेलिवेंट है बाबा के ज्ञान से।
हम्म, हम्म।
अब कहाँ ज्ञान अमृत, कहाँ पानी की बात। सिख लोगों का बड़ा दिन होता है तो वो क्या करते हैं, अमृत वेले उठेंगे और क्या करेंगे, नॉन वेज नहीं खाएंगे, प्याज लहसुन,
पाठ भी पढ़ेंगे रोज पाठ।
अच्छा प्याज लहसुन तो खाएंगे ना,
नहीं नहीं, प्याज लहसुन शायद वो होता है।
हाँ मतलब वो अलाउड है उसमें।
दीदी उनकी पहचान भी अलग होती है,
हाँ
पता चल जाता है कि उन्होंने अमृत चखा है।
हाँ ठीक है, पहचान अलग हो गई, वो एक अलग बात है, फिजिकल तो हमने,
उन हाँ, उनकी ड्रेस वगैरह सब अलग डली होती है।
अच्छा तो हैबिट्स वो तो अलग बात है, फिजिकल हैबिट्स में क्या गया, जल्दी उठना,
वो।
हाँ, पाठ पढ़ना,
ठीक है, नॉन वेज नहीं खाना, बट प्याज लहसुन अलाउड।
हम्म, पाठ पढ़ते रोज पांच वाणियों का पाठ पूरा करते हैं।
अच्छा, और दूसरा पाठ करना, पाठ कर, पाठ पूरा करना। अब धारण, अंदर की धारणाओं में
हम्म, सेवा भी करते हैं।
हाँ सेवा, सेवा भाव बहुत होता है, नंबर वन।
हम्म।
जो भी अगर कोई भी धर्म में अगर रियल सेवा भाव है ना, सिखिज्म में जबर,
ये सिखिज्म को इसलिए ज्यादा महानता है क्योंकि पूरा ग्रंथ साहिब जो है ना निराकार परमात्मा के ऊपर है।
हाँ वो भी है, हाँ निराकार,
दस गुरुओं के बारे में कुछ नहीं है सिवाय कि उन गुरुओं ने क्या महिमा की निराकार परमात्मा की, वही है पूरा ग्रंथ।
हम्म वो है। और सेवा भाव बहुत नंबर वन है। यहाँ तक कि वो, वो मतलब झाड़ू पोछा वो और, और जूते रखना, जूतों में और जूतों में बैठना, ये भावना।
हम्बल वो। हम्म हम्म।
और
हनुमान जी।
जोड़े सेवा, जोड़ा से, जोड़े से।
जहां तक हमें पता है वो हुक्मनामा करते हैं। अगर सपोज किसी ने कुछ गलती की और वो हुक्मनामा होता है तो उसमें अगर किसी ने कोई मिस्टेक कर दी है ना कि वो अकॉर्डिंग टू उनके, तो उनको दंड भी दिया जाता है कि तुमको जूते साफ करनी है सबके।
ज्ञानी जैल सिंह जी को दिया था जब वो प्रेसिडेंट थे।
ऑर्डिनेंस निकाल देते हैं।
हाँ, उनके लिए निकला था उनके लिए भी।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो इतनी बड़ी बात है कि इनके यहाँ पोजीशन या पावर मायने नहीं रखती है।
एग्जैक्टली, वो सबसे बड़ी स्पेशलिटी होती है कि कोई पोजीशन नहीं, कुछ नहीं, जो हुक्मनामा निकला तो एनीवन उसके अकॉर्डिंग उसको करना ही पड़ेगा। दस दिन वो जूते साफ करना होगा। हम्म।
और पूरी दुनिया में सिख कौम सेवा के लिए फेमस है और कोई कौम फेमस नहीं है पूरे वर्ल्ड में।
हाँ यही है। तो देखो लेटेस्ट हुआ है, लेटेस्ट रिलीजन में ये आता है ना सिखिज्म और संन्यास धर्म। तो बाबा कहते हैं सिख लोगों का तो बाप आकर अमृत छकाते, अब कहाँ ज्ञान अमृत, कहाँ पानी की बात। सिख लोगों का बड़ा दिन होता है तो बड़ी धूमधाम से तालाब को साफ करते हैं, मिट्टी निकालते हैं, इसलिए नाम ही रखा है अमृतसर। सब लोग निकालते हैं उसमें मिट्टी। पोजीशन सेवा में कोई पोजीशन नहीं होती यहाँ, बहुत बड़ी स्पेशलिटी, इसी को कहते रियल सेवा। अमृत का तालाब। अब गुरु नानक साहिब तो कोई ज्ञान का सागर है नहीं, उसने भी बाप की महिमा की है। खुद कहते एक ओंकार सतनाम, वो सदैव सच बोलने वाला है। अब ये तो एग्रीड है कि उन्होंने जो कहा वो एकदम एक्यूरेट कहा, लेकिन अब जो फॉलोइंग बन रही है वो क्या निराकार की बन रही है या गुरु नानक की बन रही है? अब तो गुरु नानक की ज्यादा बन रही है ना। निराकार जो उन्होंने कहा वो कहाँ कर रहे हैं?
हम्म हाँ जी।
मानते हैं कि ये उन्होंने कहा
हम्म हम्म।
तो अकॉर्डिंगली मुझे चलना है, वो कहाँ है? तो बाबा इसलिए कहते हैं, खुद कहते एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरुष, वह सदैव सच बोलने वाला है। सतनाम, सत्यनारायण की कथा है ना, सिंधुवर्ती लोग बाहर जाते हैं तो सत्यनारायण की कथा कराते हैं, समझते सत्यनारायण की कथा से सेफ्टी से पार हो जाएंगे। अमर कथा, तीजरी की कथा, कितनी भक्ति मार्ग में कथाएं सुनते आए हैं। कहते शंकर ने पार्वती की कथा सुनाई। अब देखो एक और, एक और मान्यता, तीसरी मान्यता भक्ति वाली, ये तो अभी सिखिज्म का था। आ, शंकर ने पार्वती को कथा सुनाई, अब वो तो सूक्ष्म वतन में रहने वाला, वहां फिर कथा कौन सी सुनाई? ये सब बातें बाप बैठ समझाते। और पार्वती को बा, बाबा कहते हैं वास्तव में तुमको अमर कथा सुनाकर अमर लोक में मैं ले जाने आया हूँ। अमर मृत्यु लोक से अमर लोक में मैं ले जाता हूँ। बाकी सूक्ष्म वतन में पार्वती ने क्या दोष किया जो आकर उनको कथा सुनाएंगे? क्या गलती की? नहीं, कोई कोई चीज सुनाते, जैसे सपोज हमको बाबा मुरली सुनाते, किस लिए सुनाते? इम्प्रूवमेंट के लिए। नहीं तो सुनने की क्या जरूरत है? अगर मैं सर्वगुण संपन्न कर्मातीत हो गए सतयुग में, हम सुनेंगे? नहीं सुनेंगे। तो पार्वती जी ने क्या करी जो उनको कथा सुनाई? और कोई इतना पावरफुल वर्जन्स होगा वो तो पूरे इतने बड़े पब्लिक में सुनाया जाएगा ना, मतलब तब उसका फायदा है ना, एक को सुनाने का क्या फायदा होगा? तो बाबा कहते हैं, जैसे होता है ना, ये प्रेसिडेंट आया जब वो स्टेडियम का उद्घाटन करने, तो इतनी बड़ी अथॉरिटी आई, तो फिर इतनों लोगों को इकट्ठा किया, लाख सुनेंगे भाई, क्योंकि कौन सुनाने वाला है। तो शंकर जी ने इतनी बड़ी कथा सुनाई, अमर कथा, एक को क्यों सुनाएंगे? उसने उसमें क्या गलती थी? पर रॉन्ग भी नहीं है, क्या है राइट, क्या है बताओ?
पार्वती जी आगे और सुना देंगी।
पार्वती का मतलब होता है पार वतन में रहने वाले आत्माएं।
अच्छा, हाँ, हम्म हम्म,
पार्वती का रियल मतलब ये है।
हाँ, तो एक को क्यों सुनाएंगे? एक को तो नहीं सुनाएंगे ना, अगर सुनाया तो भी अमर कथा, तो नेचुरल है कुछ और अलग डीप रहस्य होगा। तो रहस्य समझ में आया सबको? शंकर जी ने अमर कथा पार्वती को सुनाई और फिर वो भी बीच में सो गई, उसमें भी प्रॉब्लम, एक थी उसमें भी सो गए, पर फिर उनको इंटरेस्ट कैसे आया सुनाने वाले? एक ही था वही नींद ले रहा हो। <laughs> तो बाबा भी देखो, तो रियलिटी सबको समझ में आया ना, कौन है पार्वती यहाँ? पार्वती वाले कोई जो पार्वती है नाम, पार्वती नाम है उनको हाथ उठाओ।
हम हम सब पार्वती
हाँ, सब उठाओ ना, फिजिकल नेम थोड़ी बोल रहे हैं।
है। आत्मा तो सभी है।
हाँ, पार्वती है, सब पार्वती। हाँ।
पार वतन में रहने वाले।
सब पार्वती सब सीता।
हाँ, पर कोई सब सीता है, कोई पर सो तो नहीं गए बीच में? <laughs> कभी कभी सो जाते हैं, तो इसलिए वो एक्यूरेट है।
इसीलिए तो हाथ नहीं उठा रहे थे दीदी, इसीलिए हाथ नहीं उठा रहे थे कि हम सो नहीं रहे।
अच्छा, सो रहे थे इसलिए हाथ नहीं उठाया, ये बोलो।
सो नहीं रहे थे इसलिए हम पार्वती नहीं है।
सो नहीं रहे थे
सब सोते हैं थोड़े थोड़े टाइम में सब सब सोते हैं थोड़ा सा।
तो पार्वती नहीं है, तो मृत्यु लोक से अमर लोक में ले जाता हूँ। बाकी सूक्ष्म वतन में पार्वती ने क्या दोष किया जो आकर उनको कथा सुनाएंगे। अभी तुम समझते हो नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनते हैं। यह है अमर लोक में जाने के लिए सच्ची सत्यनारायण की कथा, तीजरी की कथा। बाप समझाते तुम ही गुलगुल पूज्य थे, फिर चौरासी जन्मों के बाद तुम ही पुजारी बने हो, इसलिए गाया हुआ है आप ही पूज्य आप ही पुजारी। बाप कहते मैं तो सदैव पूज्य हूँ, तुमको आकर पुजारी से पूज्य बनाता हूँ। कहते हैं हे राम आकर हमको पावन बनाओ। सब भगत पुकारते हैं, आत्मा पुकारती है ना, हे पतित पावन। अभी तुम समझते हो कि गीता कोई कृष्ण ने नहीं सुनाई है, पावन बनाने वाला एक ही परमपिता परमात्मा है, एक ही राम है। तो बाप समझाते कि ओपिनियन लेते रहो कि ईश्वर सर्वव्यापी नहीं है। फोर्थ, फोर्थ पॉइंट है ना फिलोसफी की। पहली पॉइंट किसको याद है? फर्स्ट पॉइंट फिलोसफी की किसको नहीं याद है?
नाम रूप कोई चीज नहीं।
हाँ, राइट। सेकंड,
भगवान सुख दुख नहीं देता है, पिता सुख।
राइट, राइट। थर्ड, अभी जो बताया पार्वती की बात।
पार्वती, सभी पार्वतियां हैं।
अच्छा, फोर्थ, अब बाबा कहते हैं ओपिनियन लो, लेते रहो कि ईश्वर सर्वव्यापी नहीं है। गीता का भगवान शिव है न कि कृष्ण। पहले तो पूछो भगवान किसको कहा जाता है, निराकार को व साकार को? चार बातें हैं ना परमात्मा के बारे में जो हम प्रूव करते हैं, कोर्स कराने वाले सभी जानते हैं। फर्स्ट, परमात्मा अर्थात चार बात होनी चाहिए। फर्स्ट,
अजन्मा है, सर्वोच्च अजन्मा है,
सर्वोच्च, विश्व, हाँ सर्वोच्च। फिर दूसरा, दूसरा
सर्वोपरि,
सर्वोपरि। तीसरा
सर्वमान्य।
सर्वज्ञ।
सर्वज्ञ। और फोर्थ है
सर्वधर्म मान्य।
सर्वधर्म मान्य। चार बातें सर्व का। तो बाबा कहते हैं कि तो बाप समझाते हैं। बाकी निराकार को भगवान किसको कहा जाते हैं? निराकार को व साकार को। कृष्ण तो है साकार, शिव है निराकार। वह सिर्फ इस तन का लोन लेता है, बाकी माता के गर्भ से जन्म नहीं लेते। पहले नंबर गर्भ में आने वाली है, फर्स्ट नंबर गर्भ में आने वाली है कृष्ण की आत्मा।
कृष्ण।
ब्रह्मा विष्णु शंकर भी सूक्ष्म शरीरधारी है, शिव को शरीर नहीं है। यहाँ इस लोक में स्थूल शरीर है। बाप की महिमा है पतित पावन, सर्व का सदगति दाता, सर्व का लिबरेटर, सुख दुख हरता, सुख करता। अच्छा, सुख कहाँ हो सकता है? सुख मिलेगा दूसरे जन्म में, जब रावण की दुनिया खत्म हो, स्वर्ग की स्थापना हो जाएगी। अच्छा, लिबरेट किससे करते हैं? लिबरेट करते हैं भगवान, किससे करते हैं? रावण के दुख से। ये तो दुखधाम है ना। अच्छा, फिर गाइड भी बनते हैं। ये शरीर तो यहाँ ही खत्म हो जाते, बाकी आत्माओं को ले जाते, सबको दुख से छुड़ाए, पवित्र बनाए, घर ले जाते। मनुष्य जब शादी कराते हैं तो पहले होता है पची, पति, पीछे होती है ब्राइड। अब ये यादगार कहाँ से बना? पहले पति, फिर पीछे ब्राइड, फिर बारात होती है। अब ये यादगार कहाँ है, कहाँ का है?
शिव बाबा शिव बाबा के साथ ब्रह्मा बाबा, फिर आगे बढ़।
अब तुम्हारी माला भी ऐसी है, ऊपर में शिव बाबा फूल, पहले फूल को नमस्कार करेंगे, फिर युगल दाना ब्रह्मा सरस्वती, फिर हो तुम जो बाबा के मददगार बच्चे हैं। फूल शिव बाबा की याद से सूर्यवंशी विष्णु की माला बनी है। ब्रह्मा सरस्वती सो लक्ष्मी नारायण बनते हैं। देवता क्षत्रिय, फिर शूद्र से ब्राह्मण बन, ब्रह्म देव, देवता क्षत्रिय, थर्ड बताओ,
वैश्य,
वैश्य, फोर्थ
शूद्र,
शूद्र, और फिर ब्राह्मण, फिर शूद्र से ब्राह्मण बन।
ब्राह्मण, पांच।
इसको बाबा क्या कहते हैं वर्ड? फास्ट बोलो मनोज भाई। हम्म, कौन बोलेगा?
सृष्टि चक्र।
सुदर्शन चक्रधारी, सुदर्शन चक्रधारी।
हम सो सो हम,
सो सो हम,
हम सो सो हम, ब्रह्मा सो देवता देवता।
इस वर्ड को क्या बोलते हैं बाबा?
सुदर्शन। सुदर्शन चक्रधारी।
चक्र चक्र।
ब्राह्मण बनना।
क्या बोल रहे? बोलो।
वंशावली, वंशावली।
वर्ण है ना वहाँ, देखो।
सुनो सुनो सुना, सुनीता बहन सुनाओ क्या बोल रहे हैं?
दीदी ये माला बोलेंगे क्या?
नहीं बोलो। क्या हो गया ये सारे होशियार बच्चे को क्या हो गया सभी को?
सिद्धि होता।
इसको कहते हैं फास्ट। वो तो हो गया। बाजोली
बाजोली का खेल
सब भूल गए। बाजोली बाबा हमेशा कहते हैं ना, ये देवता क्षत्रिय वैश्य शूद्र, इसको बाबा हमेशा कहते हैं। फिर शूद्र से ब्राह्मण बनिए नॉलेज लेकर, आज आज नहीं बोला है बट ऐसे बाबा बोलते हैं ये। फिर शूद्र से ब्राह्मण बन, बाजोली का खेल होता है ना, फिर शूद्र से ब्राह्मण बन ये नॉलेज लेकर लक्ष्मी नारायण बनते। ये माला उन्हों की बनी हुई है। ये ब्रह्मा सरस्वती राजा रानी बनेंगे, उन्होंने मेहनत की है तब पूजी जाती। कोई को पता ही नहीं कि माला क्या चीज है, ऐसे ही माला फिरते रहते। सोलह हजार एक सौ आठ की भी माला होती है, बड़े बड़े मंदिरों में रखी जाती है। हाँ, फिर कोई कहाँ से खींचेगा, कोई कहाँ से है, है ना। बॉम्बे में लक्ष्मी नारायण टेम्पल में है ना, वो वो कहते शीशे में रखा है, देखा नहीं मैंने, बोलते एक बड़ा सोलह हजार शीशा बड़ा सारा है, उसका दो एंड्स है, तो सोलह हजार तो इकट्ठा तो कोई नहीं फैल सकता ना, वो वो करके आ, मतलब फेर के फिर वो फिर आगे से वो दूसरा फेरता है, ऐसे करके। ये सिख कहाँ है वो, सिख, सिख एक है जगह राजस्थान में, सिख कुछ याद नहीं आ रहा मुझे, वहां मैंने देखा था, मैंने मैंने जाकर फेरा भी था, भक्ति में बहुत थे ना। <laughs> सोलह पूरा एक कमरा था।
सीकर है क्या दीदी? सीकर।
सीकर, सीकर राइट, सीकर में। तो बाबा कहते हैं सोलह हजार एक सौ आठ की भी माला होती है, बड़े बड़े मंदिरों में रखी जाती है। फिर कोई कहाँ से खींचेगा, कोई कहाँ से। बा जान की दादी कहते थे ये यादगार है परचिंतन वालों की। <laughs> ये जो इतनी बड़ी माला बनी है, मतलब वो वो इसकी बात, वो मतलब बॉम्बे का जो यादगार है, फिर वो इधर से उसको बोलता है, वो इधर से उधर बोलता है, ऐसे करके दादी बॉम्बे में देखती थी तो कहते थे। तो बाबा कहते हैं, बाबा बॉम्बे में लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाते थे, माला जाकर फिरते थे, राम राम जपते थे। पादरी फूल फूल शिव बाबा है ना, फूल को ही राम राम कहते, फिर सारी माला पर माथा टेकते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे। किसने माला फेरी है?
अच्छा, बहुतों ने फेरी है। अच्छा,
दीदी एक लाख की माला श्री राम शरणम वाले देते थे, वो फेरते रहते। राम शरणम।
एक, एक लाख मणि थोड़ी, एक लाख
हाँ, ए, एक लाख वाली होती थी, अभी भी रखी है।
अच्छा अच्छा, आपके पास है एक लाख। अच्छा, बहुत अच्छा। इतनी बार आपने हमारी महिमा की, बड़ी अच्छी बात। <clears throat> तो बाबा कहते हैं पूछो किसकी माला फिरते रहते हो, कहेंगे क्राइस्ट की याद में। पादरी लोग भी फिरते ना, छोटा छोटा उनके हाथ में होता है, कहेंगे क्राइस्ट की याद में माला फिरते। उन्हों के बड़े पोप पादरी होते, वो फिर पोपों की माला होगी। अब सब उनके चित्र है। पोपों का कितना मान है, उनको खुद पता ही नहीं है कि क्राइस्ट की आत्मा कहाँ है। तुम जानते हो क्राइस्ट की आत्मा अभी कहाँ है?
यही है।
अब
उसी धर्म की पालना कर रही।
अभी यही है।
बाबा का ज्ञान सुन रही है, अभी ज्ञान सुन रही है।
अभी यही है।
ज्ञान नहीं सुनने की, वो वो ज्ञान नहीं सुनेगी।
लेकिन अभी यही है।
अभी भी सिख, अभी भी बेगर रूप में है। वो क्या सुनेगी हमसे? क्राइस्ट की आत्मा किसी के पास आ जाएगी, देखो।
प्रेम का सागर है परमात्मा।
Love and truth.
सत्यता और ट्रुथ, उनको सिर्फ परमात्मा की ये दो गुण अच्छे, बस। मतलब हम लोगों का प्यार बहुत अच्छा लगेगा उनको, और सच्चाई।
कंपैशन, कंपैशनेट भी है।
दया नहीं, दया ज्यादातर बुद्धिज्म में है।
दया महात्मा बुद्ध ने लिया।
हम्म। तो
बाबा ने ये कहा कि जिस धर्म की वो आत्मा थी, जो धर्म स्थापक, वो उसी धर्म में लास्ट तक रहेगी, वो चेंज नहीं होगी।
हाँ, उसकी पालना करेगी और वो वैल्यूज हमसे लेकिन लेगी, वर्षा हमसे लेगी, शिव बाबा से लेकर जाएगी वह। तो बाबा कहते हैं बेगर से प्रिंस बनते हो। एक प्रिंस, अच्छा फिर बाबा ने टॉपिक चेंज किया है। भारतीय प्रिंस था, अभी बेगर है, फिर प्रिंस बनते हो। बनाने वाला है एक रूहानी बाप, बेगर से प्रिंस बनते हो। एक प्रिंस प्रिंसेस का कॉलेज भी है जहां जाकर वो पढ़ते हैं, मायो कॉलेज है ना अजमेर में। तुम यहाँ पढ़कर 21 जन्मों के लिए प्रिंस प्रिंसेस स्वर्ग में बनते हो। नॉलेज से तुम मनुष्य से देवता बनते हो। अभी तुम समझते हो जो श्री कृष्ण सतयुग का प्रिंस था, सो 84 जन्मों के बाद बैगर बना। 5000 वर्ष पहले देवी देवता कितने साहूकार थे, अभी वही कंगाल बैगर बने हैं। ये बातें सिर्फ तुम ही सुन सकते हो। <laughs> ये बात हम ही सुन सकते कि 5000 वर्ष पहले देवी देवता कैसे थे और अभी ऐसे हैं। भगवान उवाच, वो सबका फादर है। तुम गॉड फादर से सुनते हो। गीता में सिर्फ भूल यह कर दी है जो शिव भगवान उवाच के बदले कृष्ण भगवान उवाच नाम डाल दिया है, इसलिए गाया जाता है झूठी दुनिया। इस समय सारी दुनिया कांटों का जंगल बन गई है। अच्छा, बॉम्बे में बबुलनाथ का मंदिर है, बाप आकर इन कांटों को फूल बनाते हैं, सब एक दो को कांटा लगाते हैं। शिव के जितने भी नाम हैं मंदिरों के, मतलब शिवलिंग के, उतने वो कार्य प्रसिद्ध
उनके
वो गुणवाचक नाम है, गुणवाचक नाम।
है। हाँ, कर्तव्यवाचक, गुणवाचक है।
कर्तव्य के लिए।
तो बाबा कहते सब एक दो को कांटा लगाते, अर्थात काम कटारी चलाते, इसलिए इनको कांटों का जंगल कहा जाता है। सतयुग को गार्डन ऑफ अल्लाह कहा जाता है। वही फ्लावर्स कांटे बनते हैं, फिर कांटों से फूल बनते हैं। सतयुग में कभी रावण को, रावण को नहीं जलाते। रावण पुराना दुश्मन है भारत का। तुम्हारी लड़ाई है रावण से, जिसने आधा कल्प दुख दिया। आखिरिन बड़ी लड़ाई भी होगी। बड़ी लड़ाई कौन कब होगी? बड़ी लड़ाई, आखिरीन बड़ी लड़ाई भी होगी। थर्ड वर्ल्ड वॉर।
लास्ट का विनाश।
सच्चा सच्चा दशहरा होना है। दशहरे वाले को बोलो अभी तुम झूठा दशहरा बना रहे हो, अभी सच्चा सच्चा दशहरा होना है। हमेशा के लिए रावण राज्य फत फिनिश, रावण राज्य ही खलास हो जाएगा। तुमको फिर सोने के महल मिल जाएंगे। अभी तुम रावण पर जीत पहन स्वर्ग के मालिक बनते हो। बाबा सारे विश्व का राज्य भाग्य देते हैं, इसलिए उनको शिव भोला भंडारी कहा कहते हैं। क्यों कहते शिव भोला? शिव भोला भंडारी, शिव भोला भं, शिव भोला भंडारी क्यों कहते शिव भोला भंडारी?
बचपन लेके लपन।
अबलाए गणिकाएं सबका कल्याण कर रहा है।
हाँ, अबलाए गणिकाए अहिल्याए सबको बाप विश्व का मालिक बनाते। जो भी बाबा के पास बच्चे बने और चारों सब्जेक्ट में एक्सेल किया, विश्व का मालिक। कितना भोला है, आते भी पतित दुनिया में, पतित शरीर में। बाकी जो स्वर्ग के लायक नहीं है उसकी निशानी होगी। अब देखो कोर्स कराते हो ना, अगर वो स्वर्ग के लायक नहीं है तो वो विकारों को छोड़ नहीं सकते, कितना भी कह दो उनको। बाप कहते बच्चे अभी ये अंतिम जन्म तुम पावन बनो, पवित्र बन नहीं सकते। ये विकार पॉइजन है ना, जो तुमको आदि मध्य अंत दुख दे, दुखी बनाते हैं। अब तुम, क्या तुम ये एक अंतिम जन्म इन्हें छोड़ नहीं सकते हो? मैं तुमको अमृत पिलाए अमर बनाता हूँ, फिर भी तुम पवित्र नहीं बनते हो। विकारों बिगर, सिगरेट बिगर, शराब बिगर रह नहीं सकते। मैं बेहद का बाप कहता हूँ बच्चे तुम एक अंतिम एक जन्म पवित्र बनो तो मैं सिर्फ एक जन्म पवित्र बनो। एक जन्म में भी कितने सारे ईयर्स तो वैसे ही चले गए, नहीं इस जन्म के भी कितनी कितने एज चली गई है, जितनी भी शरीर की आयु है। अब उसके बाद फिर ज्ञान मिला, अब ज्ञान के बाद समझ में भी आते आते कितने साल लग जाते हैं, फिर बचा कुछ साल, अब बाबा को दो। मुश्किल सौदा है, उसमें भी बाबा खुश, भाई जब भी तुमको ज्ञान मिले तुमने फास्ट, आप फास्ट चले। तो बाबा कहते बच्चे क्या तुम ये एक अंतिम जन्म इन्हें छोड़ नहीं सकते हो? विकार पॉइजन है जो तुमको आदि मध्य अंत दुखी करता है। मैं तुमको अमृत पिलाए अमर बनाता हूँ। देखो उस वो कहते हैं ना, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, तुम मुझे विकार दो मैं तुमको अमृत पिलाए अमृत अमर बनाता हूँ, तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। फिर तुम पवित्र नहीं बनते हो। मैं बेहद का बाप कहता हूँ। देखो तीन स्टेटमेंट बाबा ने कहे, एक अंतिम जन्म पवित्र, फिर आदि मध्य अंत दुखी करते हैं तो अंतिम जन्म छोड़ नहीं सकते। सेकंड, थर्ड, तुमको अमृत पिलाए अमर बनाता हूँ और फिर भी तुम ये सिगरेट बिगड़े विकारों बिगर शराब बिगर रह नहीं सकते। फोर्थ, मैं बेहद का बाप कहता हूँ, तुम एक जन्म पवित्र बनो, सिर्फ एक जन्म, तो मैं स्वर्ग का मालिक बनाऊंगा। प्योरिटी के लिए, स्वर्ग के मालिक की सीट के लिए प्योरिटी मस्ट। तुम जानते हो बाप आया ही है सारी दुनिया को दुख से लिबरेट कर सुखधाम शांतिधाम ले चलने। अभी सब धर्मों का विनाश हो जाएगा, एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना होती है। ग्रंथ में भी परमपिता परमात्मा को अकाल मूर्त कहते हैं, बाप है महाकाल। वह वह काल तो एक दो को ले जाएंगे, मैं सब आत्माओं को ले जाऊंगा, इसलिए महाकाल कहते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग बाबा।
मॉर्निंग Thank you बाबा, शुक्रिया बाबा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
अच्छा, पहला पॉइंट है, इस अंतिम जन्म में ज्ञान अमृत पीकर अमर बनाना, अमर बनना है। अंतिम जन्म में ज्ञान अमृत पीकर अमर बनना है। स्वयं को स्वर्ग में चलने के लायक बनाना है। स्वयं को स्वर्ग में चलने के लायक बनाना है। दूसरा है बुरी आदतों को छोड़ देना है।
थर्ड, सेकंड, अभी पढ़ाई पढ़कर 21 जन्मों के लिए स्वर्ग में प्रिंस प्रिंसेस बनना है। सच्ची सच्ची सत्य नारायण की कथा सुन नर से नारायण बनने का पुरुषार्थ करना है। सच्ची सच्ची सत्य नारायण की कथा सुन नर से नारायण बनने का पुरुषार्थ करना है। वरदान है एक सेकंड के दृढ़ संकल्प से स्वयं का व विश्व का परिवर्तन करने वाले रूहानी जादूगर भव। जैसे जादूगर थोड़े समय में बहुत विचित्र खेल दिखाते हैं, वैसे आप रूहानी जादूगर अपनी रूहानियत की शक्ति से सारे विश्व को परिवर्तन में लाने वाले लाने वाले हो। कंगाल को डबल ताजधारी बनाने वाले हो। स्वयं को बदलने के लिए सिर्फ एक सेकंड का दृढ़ संकल्प धारण करते हो। कौन सा है? कि मैं आत्मा हूँ। और विश्व को बदलने के लिए स्वयं को विश्व के आधार मूर्त, उद्धार मूर्त समझकर विश्व परिवर्तन के कार्य में सदा तत्पर रहते हो, इसलिए सबसे बड़े रूहानी जादूगर हो। तो एक सेकंड का दृढ़ संकल्प करते हैं कि मैं आत्मा हूँ, और फिर उससे कितना हो गया, विश्व परिवर्तन के कार्य में मददगार। पूरा शिफ्ट ही हो जाता है, मैं शरीर और मैं आत्मा। ट्रांसफॉर्मेशन का फाउंडेशन है कि मैं आत्मा हूँ। और क्योंकि शरीर, मैं शरीर कहते ही नो ट्रांसफॉर्मेशन पॉसिबल, आत्मा कहते ही ट्रांसफॉर्मेशन पॉसिबल। तो इसलिए बाबा कहते हैं रूहानी जादूगर हो। जादूगर है ना, मधुबन क्या है? जादू का स्थान है कि नहीं? <laughs> लगा ना जादू। अच्छा, स्लोगन है तो आज क्या कहें, फील करेंगे? वैसे भी मैं आत्मा हूँ, दृढ़ संकल्प बाबा ने कहा है ना, तो मैं आधार मूर्त उद्धार मूर्त आत्मा, रूहानी जादूगर आत्मा हूँ। अच्छा, स्लोगन है जो स्वराज्य अधिकारी आत्माएं हैं वे कभी पराधीन हो नहीं सकती। स्वराज्य अधिकारी है तो पराधीन कभी हो नहीं सकती। पराधीन होना मतलब स्व का राज्य छोड़ देना। अब उसका कैसे करना है वो शांति की सीरीज में हम करेंगे। पराधीन किसे कहते हैं? ओके।
दीदी अगर हम सबको पार्वती बोलते हैं तो पार्वती जी तो सो।